हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेसिक सिंटैक्स ऑफ kotlin के बारे में, जो हम android development का कोर्स है उसमें हम सबसे पहली वीडियो में बेसिक मैं चाहता हूं कि आप सिंटैक्स जो है, जो बेसिक सिंटैक्स होते हैं जैसे कि इफ एल्स, वेरिएबल कैसे डिक्लेयर करना है, कैसे हमें उसमें लूप लगाने हैं, कैसे हमें उसमें स्विच स्टेटमेंट, मतलब स्विच स्टेटमेंट को हम kotlin में कैसे लिखते हैं, कैसे हम उसमें मैप डिक्लेयर करते हैं, कैसे सेट डिक्लेयर करते हैं, कैसे हैश मैप का यूज़ करते हैं, कैसे लिस्ट बनाते हैं, कंटेनर्स क्या होते हैं, हम कैसे क्लास को डिक्लेयर करते हैं, कैसे ऑब्जेक्ट बनाते हैं, इंस्टेंस कैसे कर, वर्क करता है, उसमें हम टेम्पलेट, स्ट्रिंग टेम्पलेट्स क्या होती हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं जो स्ट्रिंग टेम्पलेट्स होती हैं आपकी android development में। तो उन सब टॉपिक्स पर हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे ताकि आपका बेसिक जो है, जैसे हम kotlin यूज़ करने वाले हैं अपने android development कोर्स में, तो बेसिक आपका kotlin का जो सिंटैक्स होते हैं वो बेसिक क्लियर हो जाए ताकि आपको दिक्कत ना हो आगे वीडियोस में, क्योंकि हम यूज़ करेंगे जब kotlin और आपको अगर kotlin आती नहीं होगी तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो बेसिक इसमें हम सिंटैक्स क्लियर कर लेंगे अपने कि कैसे कैसे जो बेसिक हमारे यूज़ में आने वाले होते हैं हमारे kotlin में, android development में जो kotlin का बेसिक बेसिक कंसेप्ट्स यूज़ होते हैं उन सब के ऊपर हम डिस्कशन कर लेंगे इस वीडियो में, ताकि आपको दिक्कत ना हो आगे वाले कोर्स में। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए एडिटर की तरफ बढ़ते हैं। बेसिकली मैं आपको बताऊंगा कैसे आप चाहें तो प्रैक्टिस कर सकते हैं kotlin की without installing any editor, direct online जाकर और आप सर्च कर कर और सब कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्क्रीन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि ऐसे हम कैसे काम करने वाले हैं। ठीक है,
तो स्क्रीन की तरफ हम आ गए हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सर्च करना है kotlin प्लेग्राउंड ऑनलाइन और ये आपकी जो साइट है जो आपको kotlin ऑफिशियली प्रोवाइड करता है, बेसिकली जेटब्रेन्स जो आपकी कंपनी है kotlin जिसने डेवलप करी थी, तो वो आपको प्रोवाइड कराता है ये ऑनलाइन एडिटर। ठीक है, तो ये ऑनलाइन एडिटर प्रोवाइड कराता है, इसमें आप जो चाहें वो कर सकते हैं, बेसिक कंपाइलेशन वगैरह सब कुछ ये कर कर देता है आपको। यहाँ पर आपको अपना कोड, जो कोड है वो लिखना है और इधर से आपको रन कर कर, कर लेना है। ठीक है, तो बेसिक कंसेप्ट करने से पहले शुरू करते हैं। सबसे पहले जो सबसे पहला प्रोग्राम होता है अपना, तो हम प्रिंट कराते हैं हेलो वर्ल्ड। ठीक है, तो kotlin का बेसिक स्ट्रक्चर मैं आपको समझाता हूँ। सिंपल ये फन जो है, it is used to represent function that this main is a function. और अगर आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से थोड़ा भी ताल्लुकात होगा तो आपको पता होगा कि जो ये फन जो मेन होता है, मतलब किसी भी प्रोग्राम को किसी भी लैंग्वेज में आप लिखना शुरू जब करते हैं तो जो सबसे पहली चीज़ इस्तेमाल में आती है, सबसे पहला जो फंक्शन कॉल होता है कंपाइलर के थ्रू, तो वो होता है हमारा मेन फंक्शन। ठीक है, तो हमने फन यानी कि ये फंक्शन है, मेन इसका नाम है, तो सबसे पहला ये कॉल होगा। अब बेसिकली हमें कुछ भी प्रिंट कराना है तो प्रिंट कमांड होती है एक फंक्शन होता है उसमें हमें कॉल करा print and we will pass hello world और whatever string we want in the double quotes and there is no need to put semicolon. जैसे हम पाइथन, अगर आपने पाइथन का थोड़ा बहुत सिंटेक्स देखा होगा तो पाइथन के अंदर आपको सेमीकोलन वगैरह लगाने की जरूरत नहीं होती, तो सेम काम आपको यहाँ करना है, बट पाइथन की तरह इंडेंटेशन नहीं है, ठीक है। और जो बेसिक कंपाइलर जो बैकग्राउंड में यूज हो रहा है वो सेम अपना जेवीएम है, जो हमारा जावा वर्चुअल मशीन है, जो हमारा यूज होता है अपने जावा में, ठीक है। तो जावा पर बेस्ड kotlin है, बट जो बायोप्लेट कोड होता था बहुत ज़्यादा, जो हम फालतू का कोड था like public static void main class और ये और वो system dot out dot print line, पता नहीं क्या क्या लिखना पड़ता था हमें, उन चीज़ों से हम यहाँ बच गए हैं। हमें सिंपल प्रिंट लिखना है और जब हम उसको रन करेंगे तो then we will got hello world printed in our output, ठीक है। तो देखा आपने, सिर्फ तीन लाइन में हमने ये कोड को कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक सिंटैक्स आपका kotlin में हेलो वर्ल्ड प्रिंट कराने का, ठीक है, सबसे बेसिक प्रोग्राम। अब जो दूसरी टर्म आती है सबसे इंपॉर्टेंट, कि किसी वेरिएबल को डिक्लेयर कैसे करती है। तो kotlin के अंदर आपको दो कीवर्ड होते हैं, वेर और वेल, ठीक है। ये दो कीवर्ड होते हैं। अब इनका यूज क्या है ये भी आपको समझाता हूं मैं, ठीक है, चिंता नहीं करनी है, आराम समझना है पूरा। अब वेर क्या है, अगर आपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखी हैं like Java, C, C plus plus, कुछ भी सीखा है, तो एक होता है आपके पास कांस्टेंट, एक होता है आपके पास वेरिएबल, ठीक है। तो बेसिकली वेल क्या है, कांस्टेंट। अगर आपको जावा के आप बैकग्राउंड है, मैं आपको हर एक लैंग्वेज का एग्जांपल देकर समझाऊंगा ताकि आपको इजीली सबको समझ में आए। मैं ये सोच के चल रहा हूँ कि कोई ना कोई लैंग्वेज तो आपको आती है, अगर आपको कोई लैंग्वेज नहीं आती तो भी कोई चिंता नहीं है, तो आप बेसिक लॉजिकल चीज़ समझिए, ठीक है। तो वेल, अब आपको मान लीजिए आप कोई कॉन्स्ट कीवर्ड यूज करते थे, ठीक है, सी प्लस प्लस में, अगर आपको नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। फाइनल कीवर्ड यूज करते थे जावा में, मतलब कोई भी अगर एक वैल्यू, एक वैल्यू है जिसको आप चाहते हैं कि इसकी वैल्यू जो पूरे प्रोग्राम में कहीं पर भी चेंज ना हो। बेसिकली मान लीजिए आप एग्जांपल फॉर एग्जांपल आप यूज कर रहे हैं पाई, आप यूज कर रहे हैं कोई कांस्टेंट वेरिएबल, आप यूज कर रहे हैं किसी एक ऐसी वैल्यू जो आपको लग रहा है कि हाँ मेरे इस पूरे प्रोग्राम में पूरे फंक्शन जितनी बार भी कॉल होगा इस पर्टिकुलर चीज की वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होनी चाहिए, तो आप उसके आगे वेल कीवर्ड लगाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि एक ऐसी चीज है जिसकी वैल्यू टाइम टाइम पर चेंज हो रही है तो आप यूज करते हैं वेयर कीवर्ड। अब इसका एग्जाम्पल भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो वेयर कीवर्ड का एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले वेयर आई, जो कि होगा इंट टाइप का, ठीक है। तो अब मैं आपको ये सिंटैक्स समझाता हूँ। वेयर आपका मतलब क्या है, ये वेरिएबल है या ये कांस्टेंट है, हमें पहले वो लिखना होता है। उसके बाद वेरिएबल का या कांस्टेंट का जो भी नाम है वो देना होता है। हमें ये जो है सेमी सॉरी हमें कॉलम्स लगाने होते हैं। कॉलन लगाने के बाद हमें उसका डेटा टाइप देना होता है। ये वेयर आई जो है वो है इंटीजर टाइप का, तो इंट आप ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसकी वैल्यू लेट से मैंने दे दी जीरो, ठीक है। अब एक मैंने और ले लिया वेल जे, जो कि अगेन इंट टाइप का है, ठीक है, और इसकी वैल्यू मैंने दे दी फोर, ठीक है। अब मैंने क्या करा, मैंने प्रिंट लाइन करवाया, प्रिंट एल एन, सिंपल प्रिंट आप करेंगे तो सिंपल प्रिंट हो जाएगा, और प्रिंट एल एन आप कर देंगे then you will got a slash n after the execution of whatever string you passed और व्हाटएवर वैल्यू you passed, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं आपको यहीं पर एक और चीज बताना चाहता हूं जिसको हम बोलते हैं स्ट्रिंग टेम्पलेट। स्ट्रिंग टेम्पलेट बोलते हैं हम kotlin के अंदर। तो इसमें क्या होता है, हम जैसे मान लीजिए आपको कोई वैल्यू प्रिंट करानी है जिसमें कुछ स्ट्रिंग है, कुछ इंटीजर है, कुछ वेरिएबल्स भी हैं। तो मान लीजिए मैंने लिखता हूँ value of I equal to, अब मैंने यहाँ पर डॉलर का साइन लगाकर आई लिखा। अब ये डॉलर का साइन लगाने से आई का क्या मतलब हुआ, डॉलर का साइन लगाने के बाद कंपाइलर को हम ये बताते हैं कि इस डॉलर के बाद जो वैल्यू आने वाली है वो मेरी एक वेरिएबल है, यानी कि ये वाला आई सिंपल एक स्ट्रिंग है, लेकिन डॉलर के बाद वाला I will represent this I, ठीक है। तो आप सिंपल जैसे हम जावा में अगर आप करते थे या आप सी प्लस प्लस में करते थे, आप सी में करते थे, आपको स्ट्रिंग के लिए अलग कमांड देनी होती थी, आपको वेरिएबल उसके बाद प्रिंट कराना तो अलग कमांड देनी पड़ती थी, या फिर आप प्लस ऑपरेटर का यूज कर लेते थे कभी-कभी, ठीक है। तो उसी तरह से आप यहाँ पर डॉलर, डॉलर का सिंपल यूज करेंगे और अपना वेरिएबल को प्रिंट करा सकते हैं। तो यही काम होता है स्ट्रिंग टेम्पलेट का। ये आपके Android में काफ़ी यूज में आता है, क्योंकि जैसे हम करवाते हैं लेट से कि हमने लिखवाया फॉर्म फिल करवाने के बाद हम लिखते हैं, जैसे किसी ने अपना नेम रजिस्टर करा रमेश, तो हम यूज कर सकते हैं hello dollar user dot name, मतलब यूजर का जो भी नेम है वो हेलो के बाद आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर वो हम उसको यूज कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमने उसके बाद स्लैश एन प्रिंट कराएंगे, उसके बाद हम बोलेंगे value of J equal to dollar J, ठीक है। अब इसको रन कराते हैं एक बार, देखते हैं क्या था। Value of I equal to zero, value of J equal to four, ठीक है। अब, अब एक काम करके देखते हैं, जे इक्वल टू फाइव और आई इक्वल टू सिक्स, ठीक है। और इस लाइन को अगेन प्रिंट कराते हैं, अगेन प्रिंट कराने। अब मेरे को लगता है मोस्ट ऑफ द बच्चों ने समझ लिया होगा कि अब ये क्या आउटपुट देने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं, यस, अब इसने क्या एरर दिया, well can not be reassigned. जो मैं आपको इतनी देर से चीख चीख के समझा रहा था कि ये वेल जो होता है वो एक कांस्टेंट होता है, इसको आप दोबारा रीअसाइन नहीं कर सकते।
आपने एक बार जो वैल्यू असाइन कर दी वो पूरे एंटायर प्रोग्राम में सेम रहेगी, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको रिमूव कर दूं तो जो मेरा वेर है यानी कि आई, उसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी और आई की वैल्यू बन जाएगी सिक्स, ठीक है। तो var is for variable, val is for constant. तो आई होप आपको ये वेर और वेल का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। स्ट्रिंग टेम्पलेट हमने पढ़ ली है, वेर वेल हमने पढ़ लिया है, प्रिंट कैसे कराना पढ़ लिया, प्रोग्राम का स्ट्रक्चर पढ़ लिया, तो काफी चीजें हमने पढ़ ली हैं अपने kotlin के अंदर। चलिए अब आगे बात करते हैं, आगे हम क्या सीखेंगे, आगे हम सीखते हैं चलिए if else condition. If else से पहले हम एक और चीज सीख लेते हैं, कुछ कीवर्ड्स होते हैं जो होते हैं लेट इनिट। तो देखिए लेट इनिट क्या है, लेट इनिट को समझने के लिए मैं आपको एक कोड लिखता हूं, वेर आई, जो कि होगा आपका स्ट्रिंग टाइप का, ठीक है, स्ट्रिंग टाइप का हमने ले लिया। अब मैं इसको रन कराता हूं और मेरा जो एरर थ्रो करेगा कंपाइलर वो बोलेगा प्रॉपर्टी मस्ट बी इनिशियलाइज्ड। मतलब जो आप ये प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं, I am using this as a global variable, ठीक है। लेट्स से आपको android development का एग्जांपल लेते हैं, आपको एक बटन यूज करना है, आपको एक टेक्स्ट व्यू यूज करना है, आपको इमेज व्यू यूज करना है, आपको कुछ भी यूज करना है, तो आप उसको लोकल वेरिएबल में सेव ना कर कर आप उसको ग्लोबल वेरिएबल में सेव करेंगे। क्यों? क्योंकि ग्लोबल वेरिएबल में आप इसलिए करेंगे ताकि आपके एंटायर एक्टिविटी में, एंटायर फंक्शन में, एंटायर क्लास में, एंटायर प्रोग्राम में आप उसको कहीं पर भी एक्सेस कर सकें, ठीक है। तो ये यूज होता है। आप कभी भी अगर आप इसको लोकली लिखेंगे, इधर लिखेंगे, इसको आप ग्लोबली लिखने की जगह आप इसको लोकली लिखेंगे, तब आपको कोई भी एरर थ्रो नहीं होगा, ठीक है। सिंपल प्रोग्राम होगा, बस एक वार्निंग आएगी, variable I is never used. तो अगर आप इसको इधर लिखने की बजाय अंदर लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको ग्लोबली लिखना पड़ जाता है, जब आप रियल लाइफ में कोई प्रोजेक्ट बनाएंगे, android development हम करेंगे, तब हमें ग्लोबली वेरिएबल काफ़ी सारे लिखने होते हैं। तो हम डायरेक्ट लिखकर और बिना इनिशियलाइज करे उसको अगर हम लिखते हैं तो हमें एक एरर थ्रो होता है। तो उस एरर से बचने के लिए हमें एक कीवर्ड होता है लेट इनिट। अब लेट इनिट क्या है उसको समझने से पहले मैं इसको कंपाइल करता हूं और देखिए आप कोई भी एरर नहीं आया। अब लेट इनिट है क्या उसको मैं समझाता हूं। लेट इनिट एक ऐसा कीवर्ड है जिसको आप किसी भी वेरिएबल के अगर आगे लिखते हैं तो उसका ये मतलब है कि ये वेरिएबल जो है वो बेसिकली आपने कंपाइलर को बोल दिया कि मैं इस वेरिएबल को आगे चलकर जब भी यूज करूंगा उससे पहले मैं इसको इनिशियलाइज कर लूंगा, यानी कि लेट इनिशियलाइज करूंगा मैं इस वेरिएबल को इन द फ्यूचर. मतलब जब भी मैं एक्सेस करूंगा उससे पहले मैं इसको इनिशियलाइज कर दूंगा, तो तू चिंता मत कर, क्योंकि अगर मैं इसको नहीं लिखूंगा तो कंपाइलर ये चिंता करेगा कि भाई तुमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया लेकिन उसको इनिशियलाइज नहीं करा। अब वो तुम फ्यूचर में जाकर उसको एक्सेस करने बैठ गए तो फिर मेरे को कंपाइलर में एक एरर देना पड़ेगा कि अनइनिशियलाइज प्रॉपर्टी, ठीक है। तो वो उसको पहले ही रोक देता है, कंपाइल टाइम पर ही बोल देता है कि भाई तुम गलत कर रहे हो, रुक जाओ अभी। लेकिन मैं लेट इनिट लिखने के बाद कंपाइलर को सांत्वना दे देता हूँ कि बेटा तू शांत रहे, मैं इसको जब भी यूज करूंगा तो मैं इसको इनिशियलाइज कर दूंगा, तुझे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तो यही काम है लेट इनिट कीवर्ड का, ठीक है, कि जब भी मैं यूज करूंगा उससे पहले लेट इनिट का यूज कर कर, सॉरी, जब भी मैं उसको यूज करूंगा उससे पहले मैं उसको इनिशियलाइज कर दूंगा, तो तुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब इसी के साथ एक और चीज हम कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम इसको इज इक्वल टू नल अगर लिख दें तब भी ये हमें कोई एरर नहीं देगा। क्यों? हमने कंपाइलर को ये बोल दिया इस ऑपरेटर का यूज कर कर कि ये जो वेरिएबल आई है जो कि स्ट्रिंग टाइप का है, it can be a null variable, ठीक है, it can be a null variable, मतलब जरूरी नहीं है कि इस वेरिएबल के पास कोई प्रॉपर्टी हो, इसमें एक नल वैल्यू भी स्टोर हो सकती है, ठीक है। तो जब भी अब हमें इस आई को यूज करना होगा, लेट्स से कि ये एक ऑब्जेक्ट है, rather than a string type, it is an object of a class. तो हम जब भी इसको यूज करेंगे इसके किसी फंक्शन को कॉल करने के लिए, तो हमें ये और उसके बाद डॉट लगाना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन मार्क के बाद डॉट लगाने के बाद ही हम उसके साथ कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। अगर हम डायरेक्ट यूज करेंगे it will throw an error कि भाई आपने एक नल वेरिएबल को डायरेक्ट फंक्शन को कॉल करा है, तो वो एक नल वेरिएबल पर आपने एक फंक्शन कॉल करा है जो कि एक गलत चीज, ठीक है। आपने एक नल वेरिएबल कॉल करा है तो नल पॉइंटर एक्सेप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आप आई को डबल एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाने के बाद आप ये दिखा सकते हैं कि ये जो वेरिएबल आई है उसमें मैंने कोई ना कोई वेरिएबल वैल्यू डाल दी है जिससे कि वो नल नहीं है, यानी कि इस जो एक्सप्रेशन का मतलब होता है कि ये वैल्यू नल नहीं है, ठीक है। तो हमने काफी सारी चीजें सीख ली। अब ये हो गया सब कुछ, val, var, let init, nullable, ये सब हमने सीख ली, ठीक है। और अब एक चीज और होती है जो होती है वेल आई स्ट्रिंग, ठीक है, बाई लेजी, और इसमें आपने लिखा क्योंकि ये अपनी तरह का आदमी है लेजी, ठीक है। तो हमने इसको जब रन कराएंगे तो क्या आंसर आना चाहिए, इसमें कोई भी कंपाइलेशन एरर नहीं है, ये सिंपल काम करेगा। अब लेट इनिट और लेजी इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये काफी ज्यादा कॉमन क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो लेट इनिट बेसिकली क्या है, जैसा आपको पता है लेट इनिट में हमने वेयर डिक्लेयर करा था, बट लेजी के साथ हमें वेल डिक्लेयर करना होता है, ठीक है। वेल और वेयर, इन चीजों का आप ध्यान रखना कि लेजी के साथ वेल और लेट इनिट के साथ वेयर, ठीक है। अब ये क्या चीज है ये भी चीज समझते हैं। तो बेसिकली आप बात करते हैं कि ये लेजी काम कैसे कर रहा है। तो बेसिकली जैसे हम लेट इनिट का था कि कंपाइलर को हम बोल रहे थे बेसिकली कि भाई तू शांत रह, मैं इस चीज़ को आगे चलकर जब भी यूज़ करूँगा तो मैं इसको इनिशियलाइज कर दूंगा, तू इस बात से बेफिक्र रहे कि मैं इसको नल पॉइंटर बना दूं या कोई एरर थ्रो होगा, तू चिंता मत कर, मैं इसको हैंड कर लूँगा, हैंडल कर लूँगा, ठीक है। लेकिन अब लेजी क्या काम कर रहा है बेसिकली, वेल किस लिए है कि जब भी इन फ्यूचर जब भी मैं आई को यूज करूंगा तब ही आई में ये हेलो जाने वाला है, ठीक है। तो हम बेसिकली लैम्डा फंक्शन का यूज कर रहे हैं यहाँ पर कि जब भी आई का यूज होगा इन द फ्यूचर किसी भी कहीं भी जाकर प्रोग्राम में, तो आई में ये हेलो असाइन हो जाएगा, ठीक है, आई में ये हेलो असाइन हो जाएगा, तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है और कोई भी एरर थ्रो नहीं होगा। और ये जो है वो कांस्टेंट वैल्यू रहती है कि जब भी मैं आई यूज करूंगा उसमें हेलो असाइन होगा और कुछ भी असाइन नहीं होगा, इसलिए मैं लेजी जो है वो वेल के साथ और लेट इनिट जो है वो वेर के साथ, क्योंकि late init property further in the program initialize होने वाली है, इसलिए उसको वेयर करते हैं। और ये जब भी प्रोग्राम में यूज होगा तो ऑटोमेटिकली ये लैम्डा फंक्शन का एक्सप्रेशन इसमें असाइन होने वाला है, इसलिए हम इसमें वेल यूज करते हैं। तो आई होप आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछेगा तो आप उसका आंसर अच्छी तरह से दे पाएंगे। तो चलिए ये बात हो गई वेल, वेयर, लेजी इनिट और सॉरी लेट इनिट और लेजी नलेबल वेरिएबल्स, काफी ज्यादा हमने टॉपिक्स पर बात कर ली अभी तक। अब चलिए बात कर लेते हैं इफ और एल्स की। तो लेट से हमने लिखा val I which is of, हम टाइप भी नहीं दें, अगर हम सीधे लिख दें ट्रू तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली उस चीज को समझ जाता है। If I print okay, else print boss, ठीक है। तो अब आई की वैल्यू जो है वो ट्रू है तो ये इट विल प्रिंट ओके, ठीक है। तो ये आपकी चीज हो गई इफ एल्स की। सिंपल जैसे और लैंग्वेजेस में आप करते हैं, सिंपल यही चीज इसमें होने वाली है। अब इसमें आप यूज कर सकते हैं एल्स इफ लेट से आई और इक्वल इक्वल ट्रू, ठीक है। और इधर आप लिख दीजिए ये, और लास्ट में एल्स में, एल्स में आप लिख देते हैं प्रिंट बाय, ठीक है। तो ये इधर आएगा, इसमें ये कंडीशन फॉल्स होगी, ओके की जगह ये प्रिंट कर देगा बॉस। तो एल्स इफ लेटर भी आप इस तरीके से इसमें बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई इफ एल्स की बात। अब जैसा आपने और लैंग्वेजेस में पढ़ा होगा, शायद नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, स्विच स्टेटमेंट, स्विच केस क्या होता है? स्विच केस बेसिकली होता है कि मल्टीपल केसेस हमारे पास हैं। अब उन केसेस में से हमें कुछ पर्टिकुलर केसेस हैं, लेट से कि हमारे पास है वन, टू थ्री फोर, या मान लीजिए आपके पास डाइस है, एक डाइस में कितने केसेस हैं आपके पास, वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आ सकता है। लेकिन आप उसको इफ एल्स लेडर बनाएंगे तो काफी बड़ी लेडर हो जाएगी। If I equal equal one, else if I equal equal to, else if I equal equal three, तो काफी बड़ी लेडर हो जाएगी। उसके लिए हमें होता है स्विच केस, ठीक है। अब स्विच केस की जगह इन्होंने क्या करा, बहुत ही सिंपल काम कर दिया। इन्होंने कर दिया, पहले तो मैं बनाता हूँ वेल आई इक्वल टू फाइव, ठीक है। और इसमें आपको डेटा टाइप देने की जरूरत नहीं है, कंपाइलर ऑटोमेटिकली समझ लेता है, डायनेमिकली वो इस चीज को आइडेंटिफाई कर लेगा जैसे आपका पाइथन में करता है, ठीक है। तो इसमें होगा when I, when keyword use करते हैं हम फॉर स्विच केस, मतलब स्विच केस के लिए नहीं, बेसिकली स्विच केस की प्रॉपर्टी जो उस चीज की टेक्निक होती है उस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए हम व्हेन कीवर्ड का यूज करते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। व्हेन वन, अगर वन है तो प्रिंट कर दो आपका लेट से यस, और शुड आई से वन। टू है तो प्रिंट कर दो, यहाँ पर आपको ब्रेक कीवर्ड का यूज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। टू प्रिंट कर दो, थ्री है तो प्रिंट कर दो थ्री, ठीक है, प्रिंट कर दो थ्री, और एल्स इनके अलावा कुछ भी है तो प्रिंट कर दो sorry. One condition false, two condition false, three condition false, और एल्स में आकर इसने सॉरी प्रिंट कर दिया। अब लेट से मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि ब्रेक कंडीशन अगर हम नहीं लगाते हैं तो काम बनता है नहीं बनता है, तो ये प्रिंट कर देगा वन और लास्ट कंडीशन पर नहीं जाएगा, ठीक है। तो बिना ब्रेक लगाए आप सिंपल ये कर सकते हैं वन, और जो हम दिस पॉइंटर में करते थे तो आपको अगर सी प्लस प्लस या सी पढ़ी होगी तो आपको याद होगी, ठीक है। तो ये एरो और उसके बाद प्रिंट, और जो भी आपको स्टेटमेंट देना है बेसिकली वो आप दे सकते हैं, ठीक है। और अगर आपके मल्टीपल स्टेटमेंट से मान लीजिए इसमें ख़त्म नहीं होते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं पैरेंथेसिस को, और यहाँ पर जो भी आपके बहुत सारे स्टेटमेंट्स हैं, लेट से वन और फिर प्रिंट आपने कर दिया गो एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो वन गो आपका प्रिंट हो जाएगा, वन गो। तो मल्टीपल केसेस के लिए आप यूज कर सकते हैं पैरेंथेसिस, बेसिकली लैम्डा फंक्शन, ठीक है। तो हमने बात कर ली val, var, late init, lazy और इफ एल्स, व्हेन, और अब चलिए बात कर लेते हैं लूप्स की। तो वाइल लूप और डू वाइल लूप तो सेम है जो आपके और लैंग्वेजेस में होते हैं, तो उसमें तो हम बात करेंगे नहीं। थोड़ा चेंज जो है वो है आपका फॉर लूप में। तो for I in zero to ten, अब ये दो जो डॉट मैंने लगाई है इनका मतलब है जीरो टू टेन। तो बेसिकली इस चीज को हम बोलते हैं रेंज। तो रेंज फंक्शन होता है एक तरीके से, तो बिना रेंज लगाए हम प्रिंट करा सकते हैं। अब मैं स्ट्रिंग टेम्पलेट यूज कर रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। तो आई और प्लस, स्पेस। तो बेसिकली अब क्या होगा, ये जीरो से लेकर टेन तक सारे नंबर प्रिंट करा देगा और इसमें दोनों जो रेंजेस होती हैं वो इंक्लूसिव होती हैं, ठीक है, कोई भी एक्सक्लूसिव नहीं होती। जैसे रेंज फंक्शन में आपने कहीं कहीं यूज करा होगा तो लास्ट वाली चीज को इंक्लूड नहीं करता है, तो इसमें सारी चीज इंक्लूडेड होती है, इंक्लूसिव होती है, जीरो से लेकर टेन तक सब कुछ प्रिंट करा दिया। अब इसमें मैं लिख देता हूँ स्टेप, अ, टू, ठीक है, स्टेप टू। तो अब क्या होगा, अब ये प्रिंट करा देगा जीरो टू फोर सिक्स एट, ठीक है। इसी तरह से मैं इसमें लिख देता हूँ स्टेप थ्री, तो ये तीन तीन स्टेप आगे बढ़ेगा, ठीक है, जीरो थ्री सिक्स नाइन, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। अब मान लीजिए मैंने लिखा, अ, डाउन आई इन जीरो या, अ, नाइन डाउन टू जीरो, ठीक है, तो नाइन से लेकर डाउन टू जीरो तक, तो नाइन से लेकर जीरो तक ये सब कुछ प्रिंट करा देगा। अब मैंने यहाँ पे मान लीजिए मैंने लिखा जीरो और डाउन की जगह मैंने लिख दिया फाइव, तो देखते हैं तब क्या होता है, ठीक है। तो जीरो से लेकर फाइव तक, तो अब ये इसने कुछ भी प्रिंट नहीं कराया, क्यों? क्योंकि ये चेक करेगा क्या जीरो फाइव से बड़ा है तो कंडीशन फॉल्स और वो वहीं पर रुक जाएगा, ठीक है। तो आपको इंटरनल वर्किंग समझ में इसकी आई होगी, ठीक है। तो ये हो गई बात। अब आ, आपको जैसे मान लीजिए आपको किसी लिस्ट पर, चलिए ये, ये जो लिस्ट और मैप की बात है वो जब हम लिस्ट और मैप पढ़ेंगे तब बात करेंगे, ठीक है। तो ये हो गई, हमने बात कर ली आपकी इफ एल्स और लूप्स की। तो वाइल लूप तो वही सिंपल आपका है, वाइल जो भी कंडीशन आपको देनी है और अपने, अ, स्टेटमेंट रन करा दीजिए, ठीक है। तो इसमें तो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो डू वाइल भी सेम जो आपका कंसेप्ट है ऑल लैंग्वेजेस में वही होने वाला है, ठीक है। तो ये हो गई बात। अब एक फंक्शन की जल्दी से बात कर लेते हैं। लेट से फंक्शन है, अ, ऐड, इसमें आपके मान लीजिए एक आया ए जो कि होगा इंट टाइप का, बी जो कि होगा इंट टाइप का, और ये फंक्शन जो रिटर्न करेगा उसमें हम लिख देंगे इंट, ठीक है। तो इसमें जैसे आप रिटर्न, अ, आप लिखते थे किसी लैंग्वेज में, आपको याद होगा void add, int add, long add, इस टाइप से। तो इसमें आपको फन कीवर्ड यूज करना होता है फॉर फंक्शन, फंक्शन का नाम, उसके पैरामीटर्स और ये डॉट कॉलन लगाकर उसका रिटर्न टाइप। अगर उसका रिटर्न टाइप वॉइड है लाइक दिस, तो आप उसमें एम्प्टी भी छोड़ सकते हैं, मतलब कुछ भी मत लिखिए, ठीक है। तो बेसिकली ये रिटर्न क्या करेगा, return A plus B, sorry colon लगाने की आदत हो गई है मुझे। तो अब हमने क्या करा, अब हमने ये करा print, print add function call, जिसमें टू और थ्री पास कर दिया, ठीक है, टू और थ्री पास करा। अब ये रिटर्न कर दिया इसने हमें फाइव। तो आई होप आपको ये चीज समझ में आई होगी कि ये कैसे वर्किंग हो रही है, मतलब टू और थ्री पास हुए और ए और बी होकर रिटर्न हो गए और इंटीजर टाइप था तो उसने उसको प्रिंट करा दिया। तो ऐसे फंक्शंस हम यूज करते हैं kotlin के अंदर। फन कीवर्ड यूज करते हैं, फंक्शन का नाम लिखते हैं, पैरामीटर जो जो होते हैं जिस टाइप के होते हैं वो लिखते हैं, और उसके बाद इंट कर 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 देते हैं, ठीक है। तो ये हो गई बात फंक्शंस की। अब हमने function, loop, switch, sorry when, if else, बहुत सारी चीज़ों पर बात कर ली। अब चलिए हम बात कर लेते हैं थोड़ा लिस्ट के ऊपर। लेट से मैंने एक लिस्ट बनाई, एरे लिस्ट, ठीक है, जो कि होगी इंट टाइप की, ठीक है, इंट टाइप की। अब मैंने रेदर देन इसको टाइप बताकर मैंने डायरेक्ट उसका कंस्ट्रक्टर कॉल करा दिया और ये लिस्ट में आ गई। अब मैंने लिस्ट में ऐड कराया list dot add one, same मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मैंने पांच बार ऐड कराया। अब मैं क्या करूंगा, मेरे को सिंपल देखिए कितना इजी होगा, फॉर आई इन लिस्ट और प्रिंट आपका डॉलर डॉलर आई और स्पेस, ठीक है। तो ये पांच बार वन को प्रिंट करा दे, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज समझ में आई हो कि एरे लिस्ट को अब इस स्ट्रिंग की इंट की जगह पे स्ट्रिंग, कोई आपकी कस्टम क्लास या कुछ भी आप यूज कर सकते हैं बेसिकली, तो उसमें कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी लिस्ट पर कैसे वर्क करते हैं using this, let what we can just print by using for i in list, मतलब लिस्ट के अंदर आई को रन कराओ और ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने वेल कीवर्ड का यूज करा है क्योंकि मैं एक बार लिस्ट असाइन होने के बाद अब मैं इसमें अगर मैं करता हूँ list equal to array list which is of int type, ठीक है, इंट टाइप और पैरेंथेसिस, तो देखते हैं क्या, तो वेल कैन नॉट बी रीअसाइन, ठीक है। तो ये एरर आपको थ्रो हो गया। तो ये भी चीज आपको समझ में आई होगी कि वेल को हम कब कब यूज करते हैं, ठीक है। तो चलिए, मतलब वो इम्यूटेबल बना देता है किसी भी चीज को, ठीक है। तो अब लिस्ट के ऊपर बात हो गई, आ, उसके बाद चलिए बात कर लेते हैं हैश मैप की। हैश मैप भी आपका बहुत यूज आता है, है val map equal to hash map, और इसमें आप एक चीज नोटिस कर रहे होंगे, आपको न्यू कीवर्ड लगाने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो वेल हैश मैप ये हो गया। अब map dot put, map dot put let say one comma three, map dot put two comma five, map dot put let say three comma nine, ठीक है, और for I in map print प्रिंट आई, अब इस बार हम प्रिंट एल एन कर देते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिकली स्लैश एन लग जाएगा। तो अब ये कैसे प्रिंट करेगा, one equal to three, two equal to five, three equal to nine. तो कीज और की की वैल्यू, मतलब इस कीज के लिए ये असाइंड है, ठीक है। तो ये मैप प्रिंट करा रहा। अब इसमें आप चाहें तो मैप डॉट कीज कर देंगे तो आपकी जो भी कीज है मैप के अंदर लाइक वन टू थ्री वो प्रिंट हो जाएंगी। सेम आप you can use values also, तो मैप के अंदर जो वैल्यूज हैं वो सारी प्रिंट हो जाएंगी लाइक थ्री फाइव नाइन, ठीक है। तो ऐसे हम मैप के ऊपर वर्क करते हैं यूजिंग kotlin, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब सेम जो हमारा ऑपरेशन होता है लिस्ट के साथ, दैट इज ऐड, डिलीट और इंडेक्स, वो सेम आप यूज कर सकते हैं kotlin के अंदर भी। उसी की तरह आप स्टैक यूज कर सकते हैं, आप क्यू यूज कर सकते हैं, आप सेट यूज कर सकते हैं। सारे डेटा स्ट्रक्चर हम जब हम आगे वर्क कर रहे होंगे, अपने projects पर वर्क करेंगे, android development पर वर्क करेंगे, जो जो यूज में आते जाएंगे तो आपको धीरे धीरे क्लियर होता चला जाएगा। बेसिक कंसेप्ट वही है, जैसे हमने लिस्ट करा, लिस्ट की जगह पर सेट लिख देंगे और सेम काम हो जाएगा। इसमें एरे जो बनाते हैं हम, एक एरे इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिफरेंट चीज़ है तो उसको भी समझ लेते हैं। Val array equal to array of let's say one comma two comma three four, ठीक है, और प्रिंट एर अगर हम ऐसा करते हैं तो देखते हैं क्या होगा, ठीक है। तो ये इसने वैसे तो हमें प्रिंट करा दिया। एरे को आपको पता होगा कि एरे को आप प्रिंट कराएंगे तो वो एक एड्रेस में प्रिंट होता है, तो मैं इसको एरे डॉट टू स्ट्रिंग में कर कर देखता हूँ, तो ओके ये ऐसा नहीं हो रहा, फॉर आई इन एर ही प्रिंट कराते हैं अपन, ठीक है। तो आई ये तो वन टू फोर ये प्रिंट हो गया, मतलब ये एक एरे बनाया मैंने, एरे ऑफ वन टू थ्री फोर, और ये मैंने ऐसे कर दिया। अब आपको जैसे मान लीजिए पूरे एरे के अंदर फाइव फिल करना है तो आप फाइव फिल कर दीजिए, तो जो भी है तो उसमें ये फाइव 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 फिल कर देगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो इस तरीके से आप एरे पर वर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई आपकी एरे की। चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं एक क्लास की, ठीक है। तो क्लास की बात करते हैं, क्लास यूजर। अब जैसे आप अगर जावा पे वर्क करते होंगे, सीपीपी पे वर्क करते होंगे, तो आपको सुना होगा गेटर्स एंड सेटर का हम यूज करते थे। तो देखिए kotlin में वो हम कैसे करते हैं। तो लेट से मैंने बोला एक वेरिएबल होगा नेम टाइप का, जो कि स्ट्रिंग नेम नाम से और स्ट्रिंग होगी, वेरिएबल आप हटा भी सकते हैं, ठीक है। और एक रोल नंबर होगा जो कि इंट टाइप का होगा, और ये आपकी क्लास बन गई। अब मैंने क्या करा, मैंने एक वेल बनाया आई, जो कि होगा यूजर टाइप का, और शुड आई से कि मैंने डायरेक्ट कॉल करा दिया, नाम बोला राम और रोल नंबर बोला वन, ठीक है। तो जब मैं प्रिंट कराऊंगा आई को तो देखते हैं क्या होता है, ठीक है। आई को प्रिंट कराने पर ये यूजर एट द रेट ये उसका एड्रेस दे रहा है बेसिकली, ठीक है। तो मैं इसका नेम प्रिंट करा कर देखता हूँ, आई डॉट नेम, ओके। तो ये हमें एक अनरिजॉल्व रेफरेंस नेम दे रहा है। तो व्हाट आई शुड डू, मेरे को लगता है यहाँ पर वेयर लगाना कंपलसरी है, थोड़ा मैं भी कंफ्यूज हो गया था। तो देखिए आपको राम मिल गया, ठीक है। सेम आप कर सकते हैं print I dot roll roll number, ठीक है। तो आपको राम और वन दोनों प्रिंट हो जाएगा, राम वन, ठीक है। तो आपने देखा कि बिना गेटर और सेटर के ये इंटरनली इसकी वर्किंग हो गई, तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब बाय डिफॉल्ट मैं आपको बता दूं कि ये जो क्लासेस होती हैं kotlin के अंदर वो होती हैं फाइनल टाइप की। तो आपने कंसेप्ट सुना होगा इनहेरिटेंस, ठीक है, कंसेप्ट सुना होगा आपने इनहेरिटेंस। तो लेट से मैंने बनाया क्लास पेरेंट और इसको मैंने ये करा, और उसके बाद मैंने इसमें फंक्शन बनाया जो प्रिंट कर देगा प्रिंट, ठीक है, प्रिंट लाइन, और इसमें ये प्रिंट करेगा लेट से पेरेंट, ठीक है। अब मैंने क्या करा, मैंने एक क्लास बनाई चाइल्ड, जो कि देखिए इसमें कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है हमारी इस जो फुल कॉलन होता है, ठीक है, इस कॉलन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हमारे है kotlin के अंदर। अब मैंने इसमें इनहेरिट करा, इसमें आपको मान लीजिए एक्सटेंड, इंप्लीमेंट ये फंक्शन यूज करने की जरूरत नहीं है, बस आप ये दो कॉलम लगाइए, जिस क्लास को आपको इनहेरिट करना है उनको कॉमा का यूज करते हुए लिखते चले जाइए और ऐसे कर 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 दीजिए। अब इसमें आपको साथ ही साथ पेरेंथेसिस भी लगानी है, मतलब कंस्ट्रक्टर कॉल करना होता है, क्योंकि जो kotlin होती है उसका इनबिल्ट कंस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली बन जाता है, ठीक है। अब मैं इसमें मान लीजिए एक फंक्शन बनाता हूं जो कि अगेन होगा प्रिंट टाइप का, ठीक है, और वो प्रिंट करेगा चाइल्ड, वो प्रिंट करेगा चाइल्ड। अब मैं अपनी मेन क्लास में आता हूं और मेन क्लास में मैं क्या करता हूं, मैं बनाता हूं चाइल्ड टाइप का, ठीक है, चाइल्ड टाइप का, और अंदर कोई भी वैल्यू पास नहीं करता हूं, ठीक है। और अब मैं क्या करूंगा, मैं इन चीजों को हटाकर और मैं लिखूंगा आई डॉट प्रिंट, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या आउटपुट देने वाला है।
तो this type is final so it can not be inherited from. अब ये क्या हुआ, मैंने आपको बताया था कि डिफॉल्ट जो भी क्लासेस होती हैं वो होती हैं फाइनल टाइप की, तो उनको आप फाइनल है, basically we can call it कि ये जो क्लासेस हैं वो एक तरह से कांस्टेंट है, इनको आप चेंजेस, इनमें ओवरराइड ये कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, you have to make open class and open function in. तो मतलब ये जो वाला फंक्शन जो है, जो हम बेसिकली पब्लिक काम करते थे, तो उसी तरह से, मतलब होता तो पब्लिक इसमें भी है, लेकिन इसमें आपको ओपन बनाना होता है कि मतलब it can be inherited by another class. अब ये फंक्शन आपने ओवरराइड ही तो करा है, तो आपको एक कीवर्ड लिखना होता है ओवरराइड, मतलब आई ओवरराइडेड दिस फंक्शन। तो अब आप इसको रन करेंगे तो ये आपका चाइल्ड आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली कॉल करेगा इस वाले फंक्शन को। अब आपको मान लीजिए आपको इस फंक्शन के साथ साथ इसका जो पेरेंट क्लास है उसको भी कॉल करना है, तो आप यूज करेंगे super keyword super dot print. तो आपका ये पहले प्रिंट करेगा पेरेंट, फिर ये प्रिंट करेगा चाइल्ड, ठीक है। तो सुपर डॉट प्रिंट और प्रिंट लाइन ये जो आपका है, तो सुपर कीवर्ड सीखा हमने, इसमें हमने ओवरराइड कीवर्ड सीखा, इसमें हमने ओपन क्लासेस डिफॉल्ट क्लासेस क्या होती हैं ये चीजें सीखी, ठीक है। तो काफी चीज हमने सीख ली इस, इस टॉपिक को लेकर, तो ये सब बातें हो गई। और एक चीज और है, लेट से कि मैंने कर लिया, जो हमें Android में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं और बहुत ज़्यादा यूज़ में आने वाली हैं, वो है हमारा ट्राई कैच ब्लॉक। अब ट्राई कैच ब्लॉक क्या है, जिनको पता होगा उनको तो पता होगा ही। अब बेसिकली ये एक ब्लॉक होता है कि मान लीजिए कोई एरर आपका थ्रो हुआ, तो लेट से मैं एक एरर थ्रो करवा देता हूँ, val I equal to let say two, val c equal to I divided by zero, ठीक है। तो ये क्या आपको एरर थ्रो करता है, ये थ्रो एरर थ्रो करता है अर्थमेटिक एक्सप्रेशन और डिवाइडेड बाई जीरो एक्सप्रेशन, ठीक है। तो लेट से कि अभी मैं ट्राई कैच ब्लॉक को हटा देता हूँ और देखता हूँ कि अब ये एरर थ्रो क्या करेगा, ठीक है। तो जब मैं करूँगा तो देखो एरर आ गया मेरे को अर्थमेटिक एक्सप्रेशन डिवाइडेड बाई जीरो। अब मुझे इसको एरर जैसे अगर मैं इसको एक, मैंने मान लो मैंने अपनी एप्लीकेशन में डाल दिया इस कोड को, अब जैसे ही ये एग्जीक्यूट होगी ये वाली लाइन, ये तुरंत ही मेरी ऐप को बंद कर देगा, ऐप मेरी क्रैश हो जाएगी, ठीक है। तो अब उससे बचने के लिए मैं क्या करता हूँ, अपने ऐप को स्मूथ एक्सपीरियंस देने के लिए मैं इसको।
ट्राई कैच ब्लॉक में डालता हूँ और कैच क्या करेगा, ये कैच करेगा एक एक्सेप्शन को, ठीक है। कोई भी एक एक्सेप्शन हुआ उसको ये कैच करेगा और ये प्रिंट करेगा लेट से सॉरी, ठीक है, सॉरी सॉरी प्रिंट कर देगा। अब ये मेरा कोई एरर थ्रो नहीं होगा और मेरा ये सिंपल सॉरी प्रिंट कर देगा, तो मेरी ऐप जो है वो क्रैश होने से बच गई। अब लेट से कि मेरे को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक लाइन है, देखिए अगर मैं लेट से कि मैं इसको प्रिंट कर देता हूँ इस लाइन के बाद हेलो, ठीक है, हेलो प्रिंट करा दिया मैंने सिंपली। तो इस लाइन पे एक्सेप्शन आने के बाद ये क्या हो रहा है, इस, इस लाइन को एग्जीक्यूट करा, इस लाइन पे एक्सेप्शन आया, ये तुरंत कैच ब्लॉक पर चला गया, तुरंत कैच ब्लॉक पर चला गया। इसके बाद के जितने भी, जितने भी मेरे स्टेटमेंट्स हैं उनको इसने एग्जीक्यूट नहीं करा। अब लेट से कि मैंने एक लोडर लगाया हुआ है या मैंने एक डाउनलोडेबल फाइल लगाई हुई है या कुछ भी एक लगाया हुआ है इस एक्सेप्शन के बाद, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है, लेकिन मेरा अगर यहाँ पर ऐप में एरर आ गया तो वो सीधे कैच ब्लॉक में आ जाएगा और मेरा वो स्टेटमेंट जो इंपॉर्टेंट था वो कभी भी रन नहीं होगा, ठीक है। और अगर मैं मान लीजिए कि मैं चलो इससे बचने के लिए कि मुझे पता है कि एरर आएगा तो ये कैच ब्लॉक में आ जाएगा, तो मैं अपना स्टेटमेंट को इधर लिख देता हूँ कैच ब्लॉक के बाद में कि लेट से मेरा प्रिंट हेलो जो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है और मैंने इसको कैच ब्लॉक में लिख दिया। तो चलिए अभी देखते हैं, हेलो सॉरी सॉरी हेलो, ये हो गया काम। अब लेट से कि ये स्टेटमेंट कभी एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ, क्योंकि मैं तो यहाँ पर फिक्स्ड लिखा है ना कि आई डिवाइडेड बाई जीरो। अब लेट से वो जो जीरो आया है वो यूजर की वजह से आया है, मतलब मैं इनपुट ले रहा हूँ यूजर से और डिवाइड कर रहा हूँ नंबर को, मतलब कैलकुलेटर बना रहा हूँ मैं बेसिकली। तो अगर वो यूजर ने मेरे जीरो देने की बजाय फाइव दे दिया तो ये वाला जो एरर है वो कभी एग्जीक्यूट ही नहीं होगा, ठीक है। और मैंने इसको इधर से हटाकर और मैंने इसको इधर लगा दिया था, तो अब ये मैं करूंगा तो मेरा वो हेलो कभी प्रिंट नहीं होगा जो मेरी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन थी। तो उससे बचने के लिए मैं क्या करूंगा, लेट से कि मैंने वेल फिर से c equal to I divided by zero कर दिया। अब मैंने एक ब्लॉक लिखा फाइनल, फाइनली, ठीक है, फाइनली, और इसमें मैंने लिख दिया हेलो, ठीक है। अब मैं इसको एग्जीक्यूट कराऊंगा तो इसमें पहले सॉरी और फिर हेलो, मतलब अगर मेरा ये एरर दे रहा है या ये मेरा एरर नहीं दे रहा है, मतलब मान लीजिए मेरा एक इधर एरर आ गया और मैं कैच ब्लॉक में आ गया, या मान लीजिए मेरा इधर एरर आया नहीं, मैंने कैच ब्लॉक में घुसा नहीं, तो इन दोनों की बजाय ये जो ब्लॉक है फाइनल, वो ट्राई और कैच इन दोनों के बाद ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होना ही होना, मतलब ये एक कंपलसरी स्टेटमेंट। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इस ब्लॉक में एक ऐसा स्टेटमेंट ना लिखें जो खुद एक एरर थ्रो कर सकता हो, ठीक है। तो वरना आप मल्टीपल एरर्स में फंस जाएंगे और आपकी एप्लीकेशन क्रैश कर जाएगी, ठीक है। तो उस बात का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये वही सब बात ट्राई कैच ब्लॉक की एक्सेप्शन हैंडलिंग की हमने बात कर ली कि हम कैसे यूज करते हैं kotlin के अंदर, ठीक है। तो काफी ज्यादा हमने बात कर ली है kotlin के ऊपर, बेसिक बेसिक सिंटैक्स सारे क्लियर कर लिए हैं हमने। लूप पढ़ा हमने, लेजी कीवर्ड पढ़ा, लेट इनिट पढ़ा, val var, if else, when, inheritance, और हमने क्लासेस पढ़ ली, हमने ओपन कीवर्ड की, ओवरराइट कीवर्ड, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो बेसिक बेसिक होती हैं kotlin के अंदर वो हमने सब डिस्कशन कर, डिस्कशन कर लिया इस वीडियो के अंदर। तो आई, मुझे लगता है कि, अ, इतना सफिशिएंट है एक बिगिनर के लिए। अगर आप android development में अब सीधे एंटर कर जाएंगे, मेरे साथ आगे बढ़े रहेंगे और हम सीखेंगे android development को, डिस्कशन करेंगे, तो ये जो नॉलेज है वो आपकी सफिशिएंट होने वाली है, आपको दिक्कतें नहीं आने वाली हैं। जब हम kotlin का मैं आपको चीज़ें सिखाऊंगा, array, list, map, stack, queue, बस इससे ज़्यादा यूज़ नहीं में आता है, और थोड़ा बहुत जो यूज़ होंगी चीज़ें तो वो हम साथ ही साथ डिस्कशन करते चले जाएंगे, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई आपको टिपिकल नहीं होने वाला है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, kotlin का सब सिंटैक्स इजी लगा हो, समझ में आया हो सब कुछ। वैसे बहुत ज़्यादा सिंपल, बहुत ज़्यादा टू द पॉइंट लैंग्वेज है। अ, अगर आप, अ, पाइथन पे वर्क करते होंगे तो आपको अच्छा लगेगा, आप जावा पर वर्क करते होंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कोड आपका सिंपल हो जाएगा इस लैंग्वेज के अंदर। तो आई होप आपको ये वीडियो ओवरऑल अच्छी लगी होगी और, अ, इस कोर्स को आप, अ, पसंद करेंगे, आप नई नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो अगर आप नए चैनल पर आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर कर ऑल नोटिफिकेशन के आइकन को प्रेस कर कर सारे नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और कोई भी वीडियो, कोई भी टॉपिक आपका मिस ना हो। अ, कोई भी, क्योंकि हम काफ़ी, जैसे मान लीजिए मैं प्रोजेक्ट पर जब वर्क करना शुरू करूँगा, मैं थ्रेडिंग करूँगा, अ, मैं मल्टी थ्रेडिंग पर वर्क करूँगा, मैं, अ, लूप पर वर्क करूँगा, मैं handlers पर वर्क करूँगा, काफ़ी ज़्यादा चीज़ पर वर्क करूँगा। तो अगर आपका पिछला कॉन्सेप्ट जो मान लीजिए छूट गया तो आपको नया कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा, क्योंकि, अ, एक दूसरे रिलेटेड होने वाली है ये वीडियो, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट में मुझे बताइए अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आई हो, मैं उसको सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और मेरे को इंस्टाग्राम, लिंक्डइन पर कनेक्ट हो जाइए मेरे साथ। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।